Hello guys, welcome to Think Aasan. आज हम एक छोटा सा टॉपिक करेंगे काइनेटिक एनर्जी। छोटा सा टॉपिक, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। तो देखो काइनेटिक एनर्जी क्या है, सबसे पहली बात काइनेटिक एनर्जी आपकी होती है energy due to motion. Energy due to motion is called kinetic energy. अब मोशन देखो, मोशन वाली एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। आप बस इस चीज़ को ध्यान रख लो कि मोशन वाली एनर्जी को क्या बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं। अब बात है कि मोशन किस तरीके से, किस वे में बात कर रहे हैं। आप सपोज करो कि क्या है, आपने वाटर लिया, एक गैस पे वाटर रख दिया और गैस को बंद कर रखा है, ठीक है, और दूसरी गैस पे वाटर रख दिया और गैस को ऑन कर रखा है। तो आप थोड़ी देर में क्या देखोगे, जिस गैस को आपने ऑन कर रखा है उस वो, वो वाटर गर्म होने लग जाएगा। जब वो वाटर गर्म होने लग जाएगा तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वाटर बॉयल होने लग जाएगा, और उस बॉयल होने के बाद क्या होगा, उस वाटर के वेपर्स बनने लग जाएंगे। तो इसका मतलब कि जो वाटर के पार्टिकल्स हैं, वाटर के पार्टिकल्स हैं वो क्या करने लग जाएंगे, मूव करने लग जाएंगे। तो वाटर के पार्टिकल्स जब मूव करने लग जाएंगे तो हम क्या कहेंगे उसको, उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो गई, ठीक है। तो मतलब कि टेम्परेचर देने से वाटर के पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो गई, जिसके कारण वो मूव करने लग गए। तो यहाँ, यहाँ तक आपको कितना समझ आया? सबसे पहली बात, काइनेटिक एनर्जी क्या है, energy due to motion is called its kinetic energy. और kinetic energy directly proportional to temperature. जितना ज़्यादा आप टेम्परेचर दोगे उतनी ज़्यादा मोशन होगी, उतनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी। वाटर को बॉयल कर रहे हो तो वाटर के वेपर्स दूर दूर तक तभी जाएंगे, वाटर के वेपर्स बनेंगे तभी जब आप उसको टेम्परेचर दोगे, ठीक है। तो जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी, वो इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया, ठीक है जी। तो हम एक क्वेश्चन देख लेते हैं, आप बताना इसका आंसर, वो क्वेश्चन आपके लिए है। The smell of hot sizzling food reaches you several meter away, but to get the smell from cold food you have to go close by. मतलब कि अगर खाना गर्म हो, देखो क्या होता है घर में कई बार खाना बनता है तो जब वो खाना बन रहा होता है तो हम उसकी फ्रेगरेंस से ही बता देते हैं कि आज घर में ये बना है, ये बना होगा, आज मम्मी ने ये बनाया है। लेकिन अगर खाना ठंडा है, सुबह से बना हुआ है और शाम को हम सोचते हैं कि सुबह क्या बना था, तो हमें ठंडे खाने की जो हमारे फ्रेगरेंस है वो हमें नहीं आती, लेकिन जो गर्म खाना है उसकी फ्रेगरेंस हमें आती है। ऐसा क्यों? हमें गर्म खाने की क्यों आती है? क्योंकि देखो खाना गर्म है मतलब टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है तो इसका मतलब उसके जो पार्टिकल्स हैं वो ज़्यादा मूव करेंगे, उनकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है तो उनकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है, मोशन ज़्यादा है, तो जब उस खाने के पार्टिकल्स वो दूर दूर तक मूव करेंगे तो दूर दूर तक वो हम तक भी पहुंच जाएंगे, हम तो फिर बता ही देंगे कि आज क्या बना है और क्या नहीं बना है, ठीक है। तो बस इतना सा टॉपिक था काइनेटिक एनर्जी का। तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ आ गया होगा। आपने क्या करना है, कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन को सिंपल से सिंपल वर्डिंग में और कम से कम शब्दों में आंसर लिखना है इस क्वेश्चन का, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की हेल्प हो सके। हो सकता है कि क्या पता किसका आंसर कितना ज़्यादा अच्छा हो जाए, मतलब बहुत ज़्यादा लेंथी ना हो, बिल्कुल कम वर्ड्स में हो और बिल्कुल स्टिक आंसर हो कि इस क्वेश्चन का आंसर तो यही होगा कि हमारे मार्क्स तो कोई नहीं काट सकता। ठीक है, तो देखते हैं कौन कितना अच्छा आंसर देता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए wish you all the best. Thank you so much.